हेलो गाइस वन सेगन वेलकम बेक तू माई चैनल आज नो आ वीडियो आउटी सब्जेक्ट मां इंपोर्टन डिफ्रेंसिस जे खारा अकोडिंग टू जीक्व सीले बस राइट एना स्वाल्यूशन रिलेटेर छे एनो परपस आ वीडियो नो बस इतलो छेगे तमें एक्जा स्वाल्यूशन मां छे तमें त्यां थी जोई लिया जो सो अहीं गाड़ी मुखवेत वे आपड़े आट डिफ्रेंसिस नी लास्ट वीडियो मा बात करेती एमां थी फर्स्ट फोर बीयाली सुधीना राइट ए विशे नीओ एमां इंफर्मेशन आप पानो छू फर्स्ट अहीं गाड़ी जे मैं स्लाइड बता हूँ तो हमां उपर का एक लखेलू देखा तुवा से व्राइट करेलू का बीसी पीसी यूस्पीड एच्छूली एक असुज नधी बाट आज टोटल पॉइंट करा एने स्वाट फॉर्म जे इज अपने पेटन बजदन यंदर यू फोर यूजड वन्स अगें पी फोर प्राइज एंड प्रोसेसिंग पावर बने कबर ना थिक तमें आर इतनी ट्रीक उप्योग करो छो के नए बट जो ना करता हूँ तो आए वीडियो तमें एटलीस जोगो तो ट्राइ कर जो एना थी तमें मैक्सिमाम उच्छा टाइम न सब्सक्राइब निजए पाइब निजए पाइब ना पूछो ना फूछा उर्ण माक मनें अंदर करें कर वानुग कर पाची स्वाट माट्स प्राइट करवानुगे तो तो में एसली यह ना लखी सको से में IOT M2M मा नीचे तमें ABC CDP सो राइट तरने अंदर A stands for application B stands for based on first point C stands for cloud fourth number point and eight number point communication D stands for data P for protocol S for six number point and four stands for open API every day TAMI C OAP MQTT नोपन तफावाथ U square CSE RH यानी अंदर crumb wise line नी अंदर अच्छे तमें ए easily choice सको शो अने last नी अंदर जै classic Bluetooth versus BLE तो T square RD VPR T stands for time lag, throat put, D for data rate, R for range, L for latency, V for voice capable and P for power consumption. So आई वीडियो बना नो परपस एट छे के तमें easily short time नी अंदर वजारे point क्याद राखी जगो जो तमने आई वीडियो कम्यों हुए तो like कर जो share कर जो और अविज नभी माहिती मेड़ा हुआ माटे मारी या YouTube channel ने subscribe करिदा जो thank you for watching this video